बुद्धं शरणं गच्छामि।
जय भीम, जय भारत, जय संविधान। मैं गौतम रत्ना अंबेडकर नेशन चैनल से, और आज हैं हम इटावा में, और बहुजन समाज को जागृत करने के लिए और बहुजन समाज की आवाज़ उठाने के लिए हम पूरे देश के अंदर हर जगह जाते हैं और वहाँ पर जो लोग बहुजन समाज की मूवमेंट के लिए काम कर रहे हैं उनके साथ बात करते हैं, उनको अपनी विचारधारा से भी अवगत कराते हैं और उनकी विचारधारा हम बहुजन समाज तक लेकर जाते हैं। तो आज हमारे साथ इटावा से हम हैं अभी, और आप देख रहे होंगे ये सफारी जो अखिलेश सरकार ने बनवाया था वहाँ हम खड़े हैं, और भीम आर्मी के हमारे तीन बहुजन युवा साथी हमारे साथ में हैं। तो बात करेंगे उनसे कि वो किस तरह से समाज को जागरूक करने का या समाज को हेल्प करने का या समाज को, बहुजन समाज को मजबूत करने का काम कर रहे हैं। आप, आपका नाम सर?
सर मैं आदित्य कुमार आज़ाद, उत्तर प्रदेश प्रभारी, भीम आर्मी भारत एकता मिशन से हूँ।
जी, और सर आपका इंट्रोडक्शन?
मेरा नाम विवेक कुमार है। मैं विवेक कुमार जिला अध्यक्ष भीम आर्मी भारत एकता मिशन इटावा से।
और आप सर?
मेरा नाम पीपी सिंह राव, भीम आर्मी भारत एकता मिशन पंजीकृत सामाजिक संगठन से हूँ, जो कि मैं औरैया जनपद से जिलाध्यक्ष हूँ, साथ साथ राष्ट्रीय मुख्य सचिव भी हूँ।
आदित्य जी, पहले आपसे ले लेते हैं क्योंकि आप इधर खड़े हैं, क्योंकि हम पद की गरिमा अपनी जगह है, लेकिन हम जो काम कर रहे हैं समाज के लिए काम कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ सभी लोग मेहनत करते हैं उसमें बराबर में। आप, आपका जो संगठन है किस तरीके से काम करता है लोगों को जगाने के लिए, जागरूक करने के लिए, तो आप बताएं थोड़ा। और जहाँ तक मुझे मालूम है जो भीम आर्मी है उसके एक फाउंडर मेंबर चंद्रशेखर आज़ाद भी थे, जो अब आज़ाद समाज पार्टी बना चुके हैं।
जी, सबसे पहले मैं गौतम रत्ना भाई जी को और अंबेडकर नेशन चैनल को धन्यवाद करता हूं, जो आज मुझे यहाँ अपनी आवाज़ रखने का समय दिया। बहुत बहुत धन्यवाद और जय भीम, जय भारत, जय संविधान। सर, ये जो चंद्रशेखर भीम आर्मी पहले चला रहे थे, ये इस, इसके फाउंडर मेंबर थे, फाउंडर थे। तो एक विजय कुमार आज़ाद जी हैं, तो इन्होंने 2015 में 23 अप्रैल 2015 को रजिस्ट्रेशन कराया। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद में चंद्रशेखर और विनय रतन, कमल वालिया और भी साथी थे, उन लोगों को उन्होंने बाहर कर दिया, क्योंकि उनकी गतिविधियां राजनीतिक संगठन की तरफ जा रही थीं। तो ये और लोगों को नहीं जमी, तो उन्होंने संगठन रजिस्टर करा लिया। और हम लोग घर घर जाकर इसमें हम लोग बहुजन समाज के लिए भीम आर्मी भारत एकता मिशन का स्कूल भी चला रहे हैं। स्कूल के साथ साथ में लगातार बहुजन समाज को जगाने के लिए जो मदद बनती है, कहीं कोई प्रकरण हो गया उसकी मदद करते हैं मौके पर पहुंच के। हमारी पूरी टीम, चाहे वो किसी भी स्तर का। और संगठन में सबसे बड़ी बात सर ये है कि जो भी पदाधिकारी है वो कोई छोटा बड़ा नहीं है और कोई भी किसी से भी बात कर सकता है। इसलिए हम लोग सब विजय कुमार आज़ाद जी के साथ संपूर्ण भारत में काम कर रहे हैं और लगातार यही उद्देश्य है सामाजिक संगठन का कि आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन करना। भीम आर्मी भारत एकता मिशन का यही उद्देश्य है सर।
जी आ, सर आ, आप मैं एक मैं ये सवाल मैं आपसे थोड़ा अलग है मेरा।
जी सर।
आ, आपने देखा होगा कि भाजपा के सौ के 500 संगठन होंगे, लेकिन जब इलेक्शन आता है तो वो सब बीजेपी को वोट करता है।
जी जी। जी।
और हमारा जो बहुजन समाज का जो एक प्लेटफॉर्म खड़ा हुआ बड़ी मेहनत के बाद, उसमें कांशीराम साहब की मेहनत, हमारे जैसे लोगों की मेहनत, क्योंकि मैं सन चौरासी से नौवीं क्लास से मैं BSP से जुड़ा और बहन जी की मेहनत है उसमें।
जी जी। जी सर।
तो यहाँ पर ऐसा क्यों है कि कुछ 10 लाख 4 लाख लोगों का जब संगठन बन जाता है तो हर आदमी एक पॉलिटिकल पार्टी बनाना शुरू कर दिया है। ये बहुजन समाज की त्रासदी कहो इसको या दुखद कहूँगा मैं, तो मुझे नहीं मालूम कि आप किस तरह से देखते हैं। आप क्या कहते हैं इस बारे में कि मैं जो कह रहा हूँ वो सही है या आपको क्या लगता है? आप अपनी राय पेश करें और अपना इंट्रोडक्शन भी दे दें एक बार प्लीज़।
जी सर, जय भीम, जय भीम आर्मी, जय भारतीय संविधान। मैं बताना चाहता हूँ कि ये अन्य संगठन चल रहे हैं या किसी प्रकार के संगठन चल रहे हैं, बीजेपी के या अन्य कांग्रेस सोसाइटी के जो भी संगठन चल रहे हैं, उन्हें अपने आप पे या संगठन मिलके सब साथ हो जाते हैं। और बाकी अंत जो हम लोग कार्य करते हैं ज़मीनी स्तर पे, सभी भाइयों को सूचित करके उन्हें मिलके शिक्षा की भावना देते हैं या किसी पे हुए अत्याचार के साथ उन्हें न्याय दिलाने का काम करते हैं। और बाकी जो भी कृतियाँ बिगड़ती हैं समाज में, गरीब दलित के समाज में या किसी समाज के हो, उन्हें मिलके उन्हें समझाने का कार्य करते हैं, उन्हें न्याय दिलाने का काम करते हैं। बाकी समाज से सबसे निवेदन करता हूँ कि जहाँ तक हो और शिक्षा के सम्मान में सभी साथियों को या निचले समाज के सभी जितने व्यक्ति हों, उन्हें निवेदन करता हूँ कि वो शिक्षा के पात्र बने, हमेशा सबको शिक्षा दिलाने की कोशिश करें। यही मेरी मांग है। जय भीम, जय संविधान।
सर, आप कौन से ज़िले से हैं? आप जनपद औरैया से, पीपी राव साहब, राइट?
मैं जनपद औरैया से हूँ। जी जी जी, पीपी पीपी सिंह राव।
पीपी सिंह राव, पीपी सिंह राव साहब, यहाँ मेरा आपसे एक अलग सवाल है।
जी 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 जी
आ, जैसे अभी आ, ये सर ने बताया कि हमारी मूवमेंट इस तरह से काम करती है, यहाँ मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि जब से आज़ाद समाज पार्टी पड़ी, आज़ाद समाज पार्टी बनी या पड़ी या चंद्रशेखर आज़ाद एक हाईलाइट किए गए, इसके पीछे आपको क्या लगता है?
जी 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 जी
उन तथ्यों को आप ज़रा एकदम बिल्कुल बहुत खुल के रखें।
जी जी
और आ, मैंने जो देखा है इस पीरियड के अंदर कि कहीं ना कहीं जो हमारा यूथ है बहुजन समाज का, वो कहीं पर ऐसे बोर्ड लगाए जाते हैं ग्रेट चमार, कहीं पर लगाए जाते हैं ग्रेट जाटव, कहीं पर ग्रेट वाल्मीकि।
हम्म, जी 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 जी
तो जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जो कॉन्सेप्ट था, जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने ये कहा था कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ ये मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन मैं हिंदू धर्म में मरूंगा नहीं ये मेरे बस की बात है, क्योंकि उन्होंने सारे धर्मों को पढ़ने के बाद और जहाँ जहाँ जो खामियां थीं और हिंदू धर्म में जो खामियां थी उसको उन्होंने त्याग दिया।
जी जी
तो जब आप ये इस्टेब्लिश करते हैं चंद्रशेखर आज़ाद या उनके टीम के लोग या जो भी लोग हैं, चाहे वो आपके भीम आर्मी का भी क्यों ना हो, चाहे वो BSP का क्यों ना हो, मैं तो सब पे सवाल खड़ा कर रहा हूँ, मुझे एक किसी संगठन से तो कोई दुश्मनी नहीं है। लेकिन जब आप जाति को मजबूत करते हैं, ग्रेट चमार जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं या बाइक बाइकों पे लिख देते हैं जाटव और या ये जो जाति के शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है, इसको आप किस तरह से देखते हैं?
मैं गौतम रत्ना जी को धन्यवाद बोलूँगा। अंबेडकर नेशनल चैनल जो आल भारत में काम कर रहा है और हमारी बहुजन की आवाज़ उठाने का कार्य कर रहा है, साथ साथ मैं धन्यवाद बोलूँगा। जय भीम। जैसा कि हमारे अभी महोदय जी ने अवगत कराया, बताया कि हमारे जो बहुजन समाज में लोग जातीयता के नाम पे काम कर रहे हैं, जैसे कि हमारे बहुजन समाज में एक संगठन लाके और मेरे बाबा साहब की फ़ोटो लगाकर एक राजनीतिक पार्टी का मुद्दा बनाकर हमारे बहुजन समाज में विखंडन करने का कार्य करते हैं। ऐसे लोगों के साथ हम लोग गांव-गांव जाकर बहुजनों को एक जताने का काम कर रहे हैं, शिक्षा दिलाने का काम कर रहे हैं। हमारे भीम आर्मी भारत एकता मिशन रजिस्टर्ड पंजीकृत सामाजिक संगठन जीरो थ्री जीरो, जो कि संपूर्ण भारत में बहुजनों के लिए कार्य कर रहा है। बहुजनों के साथ अत्याचार या किसी भी प्रकार का अन्याय हो रहा है, उसके लिए हम लोग गांव-गांव जाकर और तत्काल प्रभाव से पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने का कार्य कर रहे हैं। जैसा कि हमारे बहुजन समाज में जगह-जगह पर जो बोर्ड लगाए हैं, तो हमारे समाज को, बहुजन समाज को ये लगता है कहीं ना कहीं कि हम लोग जो है जातीयता से अभी ग्रस्तित हैं, जो कि अभी लोग समझ नहीं पा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में हमारे बहुजन समाज के लोग the great, the Buddha society या और भी जो भी संगठन का नाम देते हैं, तो वो अपनी एक पहचान बनाने के लिए एक जात, हाँ, जाति का नाम देते, सॉरी, जी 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 जी
संगठन नहीं, जाति का नाम। इतना जगह देख रहा हूँ कि वो बाइक पे भी लिखते हैं कि आ, ये आ, आ, the great Jatav, the, ये बाइकों पे, कार पे, तो इसको आप किस तरह देखते हैं?
जी जी जी
मेरा सवाल ये था आपसे।
जी जी जी। इसको जो देखते हैं ना, वो ऐसा है कि हमारे समाज में लोग अपने आप को, अपनी समाज को एक जागरूक उजागर करने के लिए एक ऐसा काम करते हैं। हमारी जो समझ से आ रहा है और हमारी भीम आर्मी भारत एकता मिशन ये पंजीकृत है, पूर्णतया रजिस्टर्ड है, आल भारत में काम कर रहा है। हमारे इसके संस्थापक भीम पुत्र विजय कुमार आज़ाद जी हैं और हमारे इसके साथ साथ एक्टिव मेंबर रहे हमारे चंद्रशेखर, कमल बालिया और भी तमाम ऐसे साथी जिन्होंने हमारे बहुजन समाज को एक उजागर न करके उन्हें भ्रमित करके एक राजनीतिक दल बनाया। चूँकि हमारे मानवर साहब आए थे पंजाब से उत्तर प्रदेश की धरती पर, तो वो जन जन तक एक बुलंद से आवाज़ लगाई और गुहार लगाई और बहुजन समाज को एक करने का कार्य किया। और आज अगर हमारे बहुजन समाज का कोई भी नागरिक पुरुष अगर हमारे बहुजन समाज के साथ किसी अनहोनी करता है, हमारे संगठन बनाकर, हमारे जात के नाम पर संगठन बनाकर, बाबा साहब की फ़ोटो लगाकर अगर कोई संगठन बनाकर कोई राजनीतिक दल बनाता है तो उसका सिर्फ ओनली ऐसे लोगों से धिक्कार करता है। ये संगठन ये संगठन हमारे बहुजन समाज के लिए है। Thank you.
आ, sir उन्होंने बोला कि कहीं ना कहीं बहुजन समाज के जो दो जो मैंने आपको बोला ग्रेट जाटव ग्रेट चमार या ग्रेट वाल्मीकि या ग्रेट खटीक धानुक जो भी लिख रहे हैं उन्होंने उसको बोला कि वो अपनी आइडेंटिटी बनाना चाहता है। आप कैसे देखते हैं? क्योंकि बाबा साहब ने तो कहा अगर आप जाटव लिखते हैं या ग्रेट लिखते हैं या चमार वाल्मीकि या धानुक या खटीक समाज का नाम करके आप अपना आइडेंटिटी बनाते हैं तो मैं समझता हूँ कि जो बाबा साहब की विचारधारा थी ये तो उसके खिलाफ है और वो कह रहे हैं कि वो अपनी आइडेंटिटी बना रहा है। तो आप क्या आप क्या काम कर रहे हैं? आपका संगठन क्या काम कर रहा है? ये तो बाबा साहब की आइडियोलॉजी में जहाँ तक मैंने बाबा साहब को पढ़ा है कहीं भी नहीं है, क्योंकि बाबा साहब ने आखिर में अपने लास्ट बहुत टाइम पहले 1935 के आसपास अनाउंस कर दिया था कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ है, मैं, मैं दोबारा से बोल रहा हूँ आपको, लेकिन मैं हिंदू धर्म में मरूंगा नहीं। और ये मान्यवर साहब कह रहे हैं हमारे कि वो अपनी एक आइडेंटिटी बना रहा है बहुजन समाज। आप कैसे देखते हैं इसको?
मैं सर बताना दे, मैं बता देना चाहता हूँ कि आज समाज में कोई किसी किस्म का है, कोई किसी जात का है, वो अपनी जात आइडेंटिटी बताते हैं, अपनी जात बता, ऊंची बताने के लिए कोई यादव लिखता है, कोई कुछ लिखता है। इसी प्रकार से हम अपने अपने को छोटा ना समझते हुए किसी प्रकार की जाति को अपनी जाटव समाज में या दल, अन्य दलित समाज में, कोई कठिन समाज में, बालिक समाज में, मैं बताना चाहूँ, मैं भी देखना चाहता हूँ कि और बताना चाहता हूँ कि मैं किसी से कम नहीं हूँ, किसी प्रकार से कम नहीं हूँ। मैं अपनी जाति को या अपनी जातवादी को हमेशा उच्च क्वालिटी देना चाहता हूँ, इसलिए अपना नाम और अपनी जात को बेसिक पे सामने लिखने का या कोई मुद्दे पर रखने का सामने काम करता हूँ जी। जय भीम।
आ, सर ये आ, इन्होंने भी जो मैं पूछना चाह रहा हूँ वो जवाब से मैं संतुष्ट नहीं हूँ, आपसे भी पूछना चाहूँगा। जब बाबा साहब ने क्लियर कह दिया कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, ये मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन मैं इसमें मरूंगा नहीं।
जी जी
जब आप जाति की बात करते हैं तो आप हिंदू धर्म में ही हैं, तो आप बाबा साहब के फॉलोवर कैसे हैं? आप बाबा साहब को कैसे आप अपने आप को कहते हैं आप बाबा साहब के फॉलोवर हैं?
जी। जो सर बोर्ड ये लगाए जा रहे हैं, ये मेरे मुताबिक ये गलत है, क्योंकि ये एक दंगा भी करवा सकते हैं। जैसे कि कहीं बोर्ड लगा दिया और अन्य बिरादरियां भी रहती हैं, मैंने देखा है औरैया ज़िले में दो तीन जगह बहुत बड़ा बड़ा प्रकरण हो गए इसी बोर्ड को लेके, तो इसको मैं गलत मानता हूँ।
जो ये the great के वाले बोर्ड लगाते हैं, ग्रेट लगाने से लिखने से नहीं होता है। बाबा साहब ने जो विचार दिए हैं और उन्होंने जो संघर्ष किया है उस पर सब विचार करें। और हमारा संगठन और हम चाहते हैं कि किसी जात को एक टारगेट ना करके सब मिलजुल के संगठन में काम करें और जो भी जिसके साथ घटना होती है उसकी सब मदद करें। और हम चाहते हैं जैसे कि शिक्षा अभी हमारे भारत में शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है लगातार, तो मैं चाहता हूँ सब लोग इस पे फोकस करें। किसी एक जात को ग्रेड बनाने से कोई ग्रेड नहीं बन जाएगा। इसको इसमें सर ये है कि मान के चलिए किसी गांव में अन्य बिरादरियाँ भी हैं तो ये लिखने से लोग भड़क जाते हैं, तो भड़क जाने पर ये लोग दंगा भी कर देते हैं, तो दंगा में वो भी फंसते हैं और हमारे लोग भी जा, जेल जाते हैं। तो ये मैं गलत समझता हूँ। आप अगर ग्रेट बनना है तो आप विचारों से ग्रेट बनिए और बाबा साहब को पढ़िए और आगे बढ़िए, ऐसे ग्रेट नहीं बन सकते हैं सर। जी।
देखिए, आप सुन रहे थे अभी यहाँ पर जो हमारे भीम आर्मी के साथी हैं, बहुजन युवा साथी हैं, उन्होंने अपने अपने तरीके से अपनी बात रखी। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किसी भी रूप में करना वो बाबा साहब के आइडियोलॉजी के ख़िलाफ़ है। अगर कोई जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करता है तो कम से कम मैं पर्सनली जितना बाबा साहब को पढ़ा हूँ, मैं उसको बाबा साहब अंबेडकर का फॉलोअर नहीं मान सकता हूँ, क्योंकि बाबा साहब ने लास्टली हमको धम्म के रूप में बुद्धम दे दिया, जिसमें कोई जाति का कहीं भी कोई नामो निशान नहीं है।
जी सर।
इसी के साथ विदा लेते हैं। इटावा से आप देख रहे हैं और हमारे बहुजन युवा साथी जो यहाँ पर शिक्षा पे और सारे सब्जेक्ट पे लोगों को जगाने का काम कर रहे हैं, मैं अपील करूँगा कि आप जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल लोगों को ज़रूर साथ में अपने आपके जो कॉन्सेप्ट हैं उसमें आप शामिल करिए कि लोगों को आप ये पढ़ाइए शिक्षा के, जैसे आप काम कर रहे हैं शिक्षा पे, या जिनके साथ अत्याचार हो रहा है बहुजन के साथ में उनको न्याय दिलाने काम कर रहे हैं। मेरी अपील है आपसे कि एक कॉन्सेप्ट उसमें और जोड़िए कि लोग हमारे बहुजन समाज के लोग, उनको अगर यूज भी करना है तो बहुजन समाज कर लें, मूल निवासी कर लें, या वंचित कर लें, दलित कर लें, एस सी एस टी करें, जो हमारा संवैधानिक शब्द है, बट जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल ना करें। आप ऐसे मैं आपसे उम्मीद करता हूँ सभी हमारे तीनों बहुजन साथियों से, युवा साथियों से, कि वो जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल ना करने के लिए लोगों को प्रेरणा देंगे। इसी के साथ विदा लेते हैं इटावा से गौतम रत्ना अंबेडकर नेशन से। जय भीम, जय संविधान।
अंबेडकर नेशन चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप बहुजन समाज में बाबा साहेब अंबेडकर और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। अंबेडकर नेशन चैनल जो यूट्यूब पर भी प्रसारित होता है। प्रस्तुतकर्ता गौतम रत्ना।
आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छः नौ पाँच सात छः आठ छः पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छः शून्य तीन तीन छः, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।